गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं हूँ आकृति और आपका मेरे चैनल गांव की छोरी में फिर से स्वागत है। तो अभी सुबह सुबह का वक्त है फ्रेंड और अभी बज रहे हैं सुबह के सात और आज मैं आपको अपने खेत दिखाना जा रही हूँ। तो आज हम अपने ट्रैक्टर से जाएंगे। मैंने आपको कल ट्रैक्टर दिखाया था। अभी मैं अपने बैक साइड हूँ घर के और मेरे बड़े पापा भी ट्रैक्टर लेकर आ रहे हैं, तो मैं उनके साथ जाऊँगी। मैं दिखाती हूँ आपको, सामने से मेरे बड़े पापा आ रहे हैं, उनके साथ मैं ट्रैक्टर से जाऊँगी। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल ठीक मेरे सामने मेरे बड़े पापा ट्रैक्टर लेके आ चुके हैं। मैं बैठ जाऊँ ट्रैक्टर में, फिर आपको आगे का वीडियो दिखाऊंगी। तो दोस्तों मैं ट्रैक्टर में बैठ चुकी हूँ। ये रहे मेरे बड़े पापा, तो ये ट्रैक्टर चला रहे हैं। पापा आ रहे ये सामने से मेरे पापा आ रहे हैं। तो दोस्तों हमने अपने खेत जाने का आधा रास्ता तो तय कर लिया है। सामने आप देख रहे होंगे एक शासकीय स्कूल दिख रहा है। तो ये हमारे गांव के सबसे लास्ट में सबसे बड़ा शासकीय स्कूल है। यहाँ पे हमारे गांव में दो शासकीय स्कूल हैं, बड़ा शासकीय स्कूल ये कहला गया। यहाँ पे मेरे पापा और बुआ लोग पढ़े हुए हैं। ये स्कूल इतना पुराना है। और ये जो अभी आप सामने देख रहे हैं तो ये अभी अभी कुछ सालों पहले नया स्कूल बना है। तो ये हमारे यहाँ का शासकीय स्कूल है, आप देख सकते हैं।
बस हमारा खेत थोड़ी ही दूरी पर है। तो दोस्तों, अब हम अपने खेत पहुँचने वाले हैं। सामने जो आपको ये वाइट कलर से पिलर दिख रहे होंगे तो हमारे जस्ट खेत के बगल में यहाँ पे एक इंग्लिश मीडियम स्कूल खुलने वाला है। अभी तो ये बना नहीं है, इसका काम चल रहा है। लॉकडाउन के समय थोड़ा काम रुक गया था तो अभी ये कंप्लीट नहीं हो पाया है। धीरे धीरे अब ये कंप्लीट होगा। तो हमारे गाँव की जस्ट देखिए, बाहर ही एक इंग्लिश मीडियम स्कूल भी उपलब्ध होने वाला है कुछ दिनों के बाद। तो अब हम अपने प्लाट पहुँच ही चुके हैं लगभग। हमारा खेत आ ही गया। ये सामने आपको एक गेट दिखेगा। यही हमारा खेत है। तो हम अपने खेत अब पहुँच चुके हैं। दोस्तों, मैं अपने खेत पहुँच चुकी हूँ और जैसे कि मैंने आपको दिखाया कि मैं कैसे ट्रैक्टर से आई हूँ तो आपको मैं अपने खेत के सामने की रोड भी दिखा देती हूँ। जो ये रोड दिख रही है आपको सामने तो ये जाके बाईपास पे मिलती है तो मैं आपको अच्छे से दिखा देती हूँ एक बार। तो आप ये सामने जो रोड देख रहे हैं तो इसी रोड से मैं अभी आई हूँ ट्रैक्टर से और ये रोड यहाँ से सीधे जाके वहाँ बाईपास पर मिलती है। बाईपास तो अभी यहाँ से दिख नहीं पाएगा आपको, लेकिन मैं सामने से बता दूँ, जहाँ से बाइक जा रही तो ये रोड सीधे जाके बाईपास पे मिलती है। और ये रहा मेरे खेत जाने का रास्ता तो गेट लगा हुआ है। ये खेत वैसे हमारा खुद का नहीं है, मेरे पापा मतलब यहाँ पे गाँव में सिकमी से ज़मीन ली जाती है तो उसकी ज़मीन सिकमी से पापा ने ली हुई है और उसकी देखभाल भी पापा करते हैं। तो दोस्तों, मैं अपने खेत के अंदर आ चुकी हूँ, गेट पीछे छूट गया हमारा। आपको मैं एक बहुत ही सुंदर चीज़ दिखाने वाली हूँ, जिसे देख कर आपका मन बिल्कुल खुश हो जाएगा। मतलब कश्मीर की तो थोड़ी बहुत याद आ ही जाएगी आपको तो मैं आपको दिखाने वाली हूँ। यहाँ हमारे यहाँ छोटा सा गार्डन है और पूरे में यहाँ पे फूल ही फूल लगे हैं। इतना सुंदर लग रहा है देखने में, आप इसको देख सकते हो। पूरे में बहुत आगे तक यहाँ पे फूल लगे हुए हैं। मैं दिखाती हूँ और अच्छे से।
तो देखिए दोस्तों, ये रहे वो फूल जिनके बारे में अभी मैं आपको दिखा रही थी और बता रही थी कि छोटा सा गार्डन है जिसको देख के आपको कश्मीर की याद आ सकती है। वो आगे तक देख सकते हैं आप, फूल ही फूल से ये पूरा भरा हुआ है। और ये जो आप पेड़ देख रहे हैं, ये इसको ड्रैगन फ्रूट बोलते हैं, ड्रैगन फ्रूट का पेड़ है ये। और ये गर्मियों टाइम पे उगता है, अभी तो ये है नहीं, उगा नहीं है। और पूरे में आप देख सकते हो ड्रैगन फ्रूट के पेड़ लगे हैं और ये सेवंती के फूल हैं। तो आप देख सकते हैं सेवंती के फूल कितना सुंदर लग रहा है ये। वो आगे तक लगा हुआ है ड्रैगन फ्रूट और पूरे में हमारे यहाँ यहाँ पे एक साइड पे फूल ही फूल लगे हैं खेत पे। तो दोस्तों मैं यहाँ पे पेड़ों के बीच आई हूँ, फूलों के बीच, फूलों के गार्डन को आपको दिखाना है। तो चलिए आगे चलते हैं और मैं स्पेशली आपको दिखाने के लिए यहाँ मिट्टी गीली है लेकिन फिर भी आई हूँ, फूल वूल थोड़ी तोड़ लिया मैंने, कितने सुंदर लग रहे हैं आप देख सकते हो। चलिए और आगे चलते हैं, मैं आपको दिखाती हूँ। ये ड्रैगन फ्रूट को और पास से दिखा दूँ मैं आपको। सामने महोगनी का पेड़ लगा हुआ है, ये जो दिख रहा है आपको ये महोगनी का पेड़ है। तो चलिए और आगे चलते हैं। देख सकते हैं कितना बड़ा गार्डन है ये आप। और आगे मैं नहीं जाऊंगी क्योंकि दद्दू ने बताया कि आगे मिट्टी बहुत ज़्यादा गीली है, तो मैं नहीं जाऊंगी। मैं यहीं से आपको बता देती हूँ, कैप्चर करवा देती हूँ। दोस्तों आपको कैसा लगा मेरा एक छोटा सा गार्डन है, इसके बारे में मुझे कमेंट करके बताइएगा आप। और मैं आपको दिखा दूँ, सामने एक सनफ्लावर लगा हुआ है, सूरजमुखी का फूल, तो वो सामने से दिख रहा है। और ये रहा मेरा छोटा सा गार्डन मेरे खेत में जो बना हुआ है, बहुत ही सुंदर है। और मैं आगे चलती हूँ तो आपको बताती हूँ। तो चलिए मैं आपको और आगे ले चलती हूँ मेरे खेत को दिखाने। ये मेरे बड़े पापा हैं। बड़े पापा हेलो बोलो।
हेलो।
<laughs> ये मेरा भाई बैठा हुआ है, छोटा भाई है।
हेलो हाय
छोटा सा मंदिर है हमारे यहाँ प्लाट खेत में। यहाँ पे दद्दू रहते हैं, खेत की देखभाल करते हैं जो।
तो दोस्तों, आपको मैं और आगे लेके चलती हूँ। खेतों के बीच में मैं जा रही हूँ अब। ये जो रास्ता आपको दिख रहा है तो इसको हमारे यहाँ मेड़ बोलते हैं। तो मेड़ से हम आगे चलते हैं। मैं आपको बता दूँ कि आज मैं खेत आई किस लिए हूँ, ये मैंने आपको नहीं बताया अभी तक। मैं खेत इसलिए आई हूँ क्योंकि आज हमारे यहाँ खेत में कटाई लगनी है और मेरे साथ ट्रैक्टर में आपने देखा होगा कि लेबर भी आई हुई थी तो वही लेबर यहाँ पर कटाई करेगी। और अभी कुछ दिनों से मौसम खुला है तो थोड़ी धूप निकली हुई थी तो अभी शायद हमारे यहाँ खेत में हल्की मिट्टी सूख चुकी है। तो लेबर हमारे पापा लेकर आए और अभी कटाई थोड़ी बहुत स्टार्ट हुई है हमारे यहाँ, क्योंकि फिर बारिश कभी आ जाए पता ही नहीं है, बारिश का तो कोई टाइम ही नहीं है तो बारिश आ सकती है किसी वक्त। तो अभी खुला है कुछ दिनों से तो उसके कारण हमारे खेत में कटाई लगी है। तो देख सकते हैं पूरे तरफ़ यहाँ पे खेती ही खेती है चारों तरफ़। इसको ये उड़द की दाल जिसको हम उड़दा बोलते हैं तो उसकी खेत है ये, और ये मूंग की दाल है तो ये उसके खेत हो गए। चलिए और आगे मैं आपको दिखाती हूँ। ये यहाँ पे एक जामुन का पेड़ लगा हुआ है। हमारे यहाँ पूरे खेत में कुछ ना कुछ वैरायटी के पेड़ लगे हुए हैं और अलग अलग पेड़ लगे हुए हैं। ये जामुन का पेड़ आप देख सकते हो। ये जामुन का पेड़ है। सुबह सुबह मैं यहाँ खेत में आई हूँ, मुझे इतना अच्छा फील हो रहा है यहाँ खेत में, बिल्कुल शांति है यहाँ पे। चिड़ियों की सुबह सुबह आवाज़ आ रही है। मतलब जो सुकून है यहाँ पे मतलब कहीं नहीं मिल सकता वो तो। आपको मैं इस रास्ते से लेके जाती हूँ। देखिए कितना सुंदर लग रहा है ये दोनों साइड पेड़ है। चलिए इसके अंदर से मैं आपको और आगे के खेत दिखाती हूँ। तो चलते हैं अपन और आगे। वैसे मैंने खेत अपनी पहली बार इतना पूरा घूम रही हूँ। आज तक मैं पहली बार गई नहीं उस साइड। मैं आपको दिखाती हूँ और आगे। मैंने जो बाईपास की बात की थी तो वो बाईपास ये दिख रहा है यहाँ से। देख सकते हैं आप बाईपास। एन एच थर्टी हाईवे है तो वही है ये। चलिए आगे चलते हैं। बारिश के कारण यहाँ पे छोटे छोटे पौधे और उगाए हैं रास्ते पर। तो चलते हैं हम आगे के रास्ते पे। मैं आपको लेबर से मिलवा दूँ जो कटाई करने वाली है यहाँ पे आज। तो वो सामने बैठी हुई हैं जो लेडीज़ तो ये हमारे यहाँ की लेबर है। आज जो कटाई लगेगी तो वो यही कटाई करेंगे यहाँ खेतों की। और ये रहे हमारे खेत।
चारों तरफ़ हरियाली हरियाली है, हरियाली के सिवा कुछ दिख ही नहीं रहा है। तो अब मैं उसके आगे और नहीं जा रही हूँ क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा पेड़ पौधे लगे हैं, कुछ भी जीव हो सकते हैं वहाँ पे तो मैं उसके आगे नहीं जा रही, मैं आपको यहीं से दिखा दूँ। वहाँ से मैं आई थी, वो वहाँ से इतनी दूर से, वहाँ से पैदल चल चल के मैं यहाँ आई हूँ आपको दिखाने। चलिए और आगे चलते हैं, मैं आपको यहाँ पे मैंने बताया कि यहाँ पे बहुत सारे अलग अलग पेड़ लगे हुए हैं। तो मैं आपको अब पेड़ों के बारे में बताती हूँ यहाँ पे, जिन जिन के बारे में मुझे पता है। तो आप देख सकते हैं मैं यहाँ पहुँच चुकी हूँ और जो सामने आपको एक पेड़ दिख रहा है तो ये बादाम का पेड़ लगा हुआ है हमारे खेत में और उसके जस्ट बगल में यहाँ पे कुमकुम का पेड़ है। कुमकुम मेरे को तोड़ते नहीं आएगा, लेकिन मैं दिखा सकती हूँ। ये जो आपको दिख रहा है काला काला फली इसकी तो ये कुमकुम है। इससे सिंदूर निकलता है, इसे सिंदूर का पेड़ भी बोलते हैं और कुमकुम भी। और जस्ट इसके बगल में है नींबू का पेड़ तो ये नींबू का पेड़ है, आपको दिखा दूँ। इसमें नींबू भी लगे हुए हैं तो मैं आपको नींबू तोड़कर भी बता देती हूँ। ये देख सकते हो आप नींबू। और यहाँ पीछे ये आप देख सकते हो रुद्राक्ष का पेड़ है ये। ये रुद्राक्ष का पेड़ है ये। और ये बेलपत्र है यहाँ पर, रुद्राक्ष और बेलपत्र लगा हुआ है। तो मैं आपको बेलपत्र तोड़कर भी बता देती हूँ कि ये बेलपत्र होता कैसा है, जो शंकर जी को चढ़ता है। तो आप देख सकते हो ये तीन पत्ती वाला ये बेलपत्र है और ये शंकर जी को चढ़ता है और शंकर जी को बहुत पसंद भी है ये बेलपत्र। और मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ, ये आम का पेड़ लगा हुआ है, इतना छोटा सा पेड़ है और इसमें देखिए आम लटके हुए हैं ये। यही हमारे खेत से हमारे घर में आम जाते हैं और बहुत मीठे आम होते हैं ये। तो आप आम भी देख लीजिए, उस पर लगे हुए हैं। यहाँ पे आम के पेड़ हर तरफ़ है, आगे भी है एक, वो आम के पेड़ हो गए बड़े बड़े पेड़ हैं वहाँ पे तो। एक छोटा सा आम का पेड़ ये लगा हुआ है, इसमें भी आम लगे हुए हैं, आप देख सकते हैं। देखिए कितने सारे आम लगे हैं इसमें, ये आप देख रहे हैं कितने सारे आम हैं। यहाँ पे एक बिही का पेड़ है और फूल तो आपको मैंने दिखाई दिए हैं स्टार्टिंग में ही। ये यहाँ पे फिर से फूल लगे हुए हैं, फिर दिखा दूँ। तो मैं और आगे साइड आई हूँ यहाँ पे घूमकर। तो यहाँ पे भी मैं पेड़ दिखा दूँ, ये आम का पेड़ लगा हुआ है। और यहाँ पे सार बनी हुई है, यहाँ पे तो यहाँ गाय बंधी हुई है। सार मतलब गौशाला बोलते हैं और देहाती लैंग्वेज में हम लोग सार बोलते हैं, गाँव की देहाती लैंग्वेज में। तो मैं आपको सार अंदर दिखा दूँ, गौशाला। तो ये गौशाला है, यहाँ पे गाय के खाने के लिए भूसा रखा है यहाँ। और ये गाय को जिसमें खाना डालते हैं भूसा, ये उसका बर्तन कहला गया। और यहाँ पे आप देख सकते हो चारा भी रखा हुआ है गाय के लिए। और ये रही हमारी गाय।
तो यहाँ पे गाय बंधी हुई है, देख सकते हैं आप। चलिए और आगे चलते हैं। तो हमारे यहाँ यहाँ पर टंकी में जो पानी है, ये बोरिंग से आता है। देखिए कितनी बड़ी टंकी है ये। और बोरिंग यहाँ पीछे साइड हुई है। और ये भी हमारे खेत के ही हिस्से हैं, सामने दिख रहे हैं आपको। एक आम का पेड़ ये दिख रहा है और सामने भी एक आम का पेड़ वो लगा हुआ है, उसके आगे भी एक आम का पेड़ है। और एक और पेड़ मैं आपको बता दूँ, ये जो पेड़ आप देख रहे हैं सामने तो ये कपूर का पेड़ है। देख लीजिए इसकी पत्तियाँ मैं बताती हूँ। इसकी जो पत्तियाँ हैं तो इसको मतलब ऐसे तोड़ के अगर हम स्मेल करें, सूंघे तो बिल्कुल ये कपूर की तरह ही सुगंध देती है। इसलिए ये कपूर का पेड़ है, इसे कपूर का पेड़ बोलते हैं। सामने ये शमी लगी हुई है। शमी शंकर जी को ही चढ़ती है और गुलाब के फूल हैं साथ में। और यहाँ पे आंवले का पेड़ लगा हुआ है। ये देख सकते हैं आप, आंवले का पेड़ है ये। और फिर से यहाँ पे हमारे यहाँ आम के पेड़। सामने वहाँ पे आप देख सकते हो करी लीफ जिसको बोलते हैं मीठी नीम, ये मीठी नीम का पेड़ लगा हुआ है। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको मेरा खेत जो मैंने आपको अपने आज खेत की शेयर कराई पूरी और एक एक चीज़ बताई यहाँ की कैसे कैसे यहाँ पे पेड़ लगे हुए हैं और अपना छोटा सा गार्डन दिखाया मैंने आपको फूलों का, ये कैसा लगा? तो इन सब के बारे में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे इस आज की वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और जितना हो सके आप प्लीज़ इसे शेयर करें। ओके फ्रेंड्स, तब तक के लिए बाय, कल फिर आऊँगी एक नए टॉपिक के साथ। ओके।